राम लखन सीता को लेकर चल पड़े बनवास राम लखन सीता को लेकर चल पड़े बनवास अयो धनगरी हो गए बिल्कुल ही उदास ओ बगतों बिल्कुल ही उदास के वटने धो के चरण किया चरणा मृत पान नाव में अपनी बिठाई के चोड़ा गंगा पार प्रभु को छोड़ा गंगा पार बोले मुदरी ले भिलो उतराई का दाम और नहीं कुछ पास है हम है खाली हात सुनो जी हम है खाली हात हात जोड़ बोला प्रभु तुम हो तारण हार जैसे उतारा मैंने तुमें तुम भी लगाना पार प्रभु जी तुम भी लगाना पार पंचवटी पहुचे वहां पर्ण कुटी थी बनाई बनवास काटे यहीं मन में यही समाई थी उनके मन में यही समाई शूप नखा मन भाग गए भकतों देखो श्री राम सुन्दर रूप को धार के पहुची उनके पास सुनो जी पहुची उनके पास बढ़ने जब हद से लगा श्रूप नखा का उतन्द नाक लखन ने काट दे दे दिया उसको दन्द सुनो जी दे दिया उसको दन्द नाक कटा के पहुच गए वोरावन के पास जोटी बात बताएके करने लगी उत पात वो कुलटा करने लगी उत पात तेरे इस अपमान का लूंगा बदला जरूर सीता हर के लाउंगा तोड़ूंगा उनका गुरूर ओ बैना तोड़ूंगा उनका गुरूर सोने काम्रिक बन पहुचा पण कुटी मारीच सीता को लल चाने लगा अपनी तरफ वोनीच सुनो जी अपनी तरफ वोनीच पीछे पीछे चल दिये बाण लिये रगुबीर गने जंगल को भाग लिया म्रिग बना मारीच सुनो जी राम की करुण पोकार पल लखन चले बन ओर लक्षमन रेखा में बांध के पढ़न कुटी की डोर सुनो जी पढ़न कुटी की डोर रावणने माया रचे साधु रूप बनाए पढ़न कुटी को चल पढ़ा अलक निरंजन गाए वो पापी अलक निरंजन गाए भिक्षा देने के लिए जैसे बढ़ाया हात हात पकड़ के कीच लिया ले चला अपने साथ सिया को ले चला अपने साथ राम लखन जब लोट के पढ़न कुटी को आई सीता को पाया नहीं इर्दे बहुत अकुलाए दोनों के इर्दे बहुत अकुलाए खोजते खोजते आ गए दोनों शबरी के द्वार जूठे बेर को खाएके उसका किया उधार प्रभू ने उसका किया उधार किशकिंधा पहुचे वहां सुक्रिव मीत्र बनाई किशकिंधा पहुचे वहां सुक्रिव मीत्र बनाई बाली का वध कर दिया राज फिर दिलवाए सुक्रिव को राज फिर दिलवाए सीता जी की खोज में लंका पहुचे हनुमान सीता जी की खोज में लंका पहुचे हनुमान मूत्र का दीप्रभु राम के किया चर्णन प्रणाम सिया के किया चर्णन प्रणाम लंका में फिर मचा दिया कपी ने भारी उत पात तहस नहस लंका करे जला कर कर दी राख कपी ने जला कर कर दी राख रावण ने तब कर दिया योध का एलान आमने सामने आ गए योध हुआ गमसान सुनो जी योध हुआ गमसान वीर घात नी मार दै लक्ष्मन को में गनात इक पल में मुर्चित हुए कपिदल भयाकार सुनो जी कपिदल भयाकार पूटी संजीवन लाए के बचाई लखन के प्राण राम प्रभू ने भी कही जै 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 हनुमान तिहार जै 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 हनुमान कुम्भ करण में गनात सं मार गय सभी वीर एक रावण रहे गया लंका का महवीर सुनो जी राम रावण के बीच में युद्ध हुआ घमसान राम रावण के बीच में युद्ध हुआ घमसान सारी धरती हिल गए काप उठा आसमान सुनो जी काप उठा आसमान अगनी बाण को सांध के रावण नाभी की ओर अगनी बाण को सांध के रावण नाभी की ओर राम प्रभू ने तीर को एकदम से दिया छोड़ सुनो जी एकदम से दिया छोड़ भयंकर गर जना करते हुए करके भारी शोर भयंकर गर जना करते हुए करके भारी शोर गिरने पड़ने वो लगा पापि धरा की ओर सुनो जी पापि धरा की ओर रावण के मरते ही सुनो खुश हुआ संसार रावण के मरते ही सुनो खुश हुआ संसार राम प्रभू के नाम के होने लगी जैकार धरा पे होने लगी जैकार सुप के राज विभीशन को सिया लखन के साथ आयो ध्या नगरी लोट चले सारी सिस्टी के नात सुनो जी सारी सिस्टी के नात राम राज फिर लोट आया खुशिया बसे चहु और राम राज फिर लोट आया खुशिया बसे चहु और राम लखन सिया दर्श से हुए सब आत्म विभोर सुनो जी हुए सब आत्म विभोर चंदन तिलक लगाएके भजलो राम का नाम चंदन तिलक लगाएके भजलो राम का नाम